हाय गाइस, मैं हूं रेखा चौधरी और स्वागत है आप सभी का CUET by Student Khabri के नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं one of the best journalism institute के बारे में। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं iimc के बारे में, Indian Institute Of Mass Communication के बारे में, जो दिल्ली में सिचुएटेड है। बात करेंगे इसके पॉजिटिव रिव्यूज़, नेगेटिव रिव्यूज़ के बारे में। लाखों लोगों के लिए एक ड्रीम कॉलेज है जो भी जर्नलिज्म या mass communication परस्यू करना चाहते हैं। तो जानेंगे इसके बारे में। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अगर हम लोग हाइलाइट्स की बात करते हैं तो यहाँ पर इसका जो एस्टैब्लिशमेंट ईयर है वो है 1965। पब्लिक यूनिवर्सिटी है, एस्टैब्लिश हुई है under Ministry of Information and Broadcasting, Government of India के तहत यहाँ पर जो है ये ओवरऑल एस्टैब्लिश की गई है। लोकेशन की बात करें, जेएनयू उसका नया कैंपस है और नई दिल्ली में ये सिचुएटेड है। अफिलिएशन जेएनयू से अफिलिएटेड है। 10 एकड़ में ये जो कैंपस है वो ओवरऑल फैला हुआ है। आगे हम बात करें रैंकिंग्स की, तो यार यहाँ पर mass communication by India Today, India Today के थ्रू यहाँ पर जो है mass communication में इसको ओवरऑल रैंक 1 दिया गया है। इसके साथ ही यहाँ पर 2022 इंडिया टुडे में यहाँ पर जो है इसको अगेन mass communication में रैंक 1 मिला है। तो ये ओवरऑल जो है mass communication के लिए नंबर 1 रैंक इसको दिया गया है 2023 में। The week ने इसको 2022 में दिया। इसके साथ ही आउटलुक और 2022 और 2021 में यहाँ पर जो है ओवरऑल रैंक 1 इसकी रही है mass communication के लिए। आगे हम बात करें यहाँ पर एडमिशन्स की, तो यार एडमिशन्स यहाँ पर CUET के थ्रू होते हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू जो है यहाँ पर आप एडमिशन ले सकते हैं। तो अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, मैं आपको बता दूं एक इंपॉर्टेंट अपडेट है इसी वीडियो के अंदर कि 9 अगस्त से पहले पहले जो है यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो है नाइन्थ ऑफ अगस्त 2023। तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि जो CUET है उसके अंदर कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं और उनका सीट मैट्रिक्स क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर बात करें डिप्लोमा कोर्सेज। जी हाँ, iimc में जो है यहाँ ओवरऑल डिप्लोमा कोर्सेज ही ऑफर किए जाते हैं, यहाँ डिग्री ऑफर नहीं की जाती है। तो डिप्लोमा कोर्सेज में कौन-कौन से कोर्सेज हैं यहाँ हम देख लेते हैं। PG diploma in journalism English 68 seats यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ जर्नलिज्म, हिंदी जर्नलिज्म के अंदर 68 सीट्स मौजूद हैं। रेडियो एंड टेलीविजन जर्नलिज्म के यहाँ, अंदर यहाँ पर जो है बाइलिंगुअल इंग्लिश और हिंदी के लिए 51 सीट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। इसके अलावा PG diploma in advertising and PR के लिए यहाँ पर 77 सीट्स मौजूद हैं। इसके बाद यहाँ पर बात करें डिजिटल मीडिया की, तो उसके लिए 20 सीट्स हैं और बाकी जो सीट्स हैं उर्दू जर्नलिज्म के लिए यहाँ पर ओवरऑल 17 सीट्स यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आगे हम बात करें fee structure for post graduate diploma courses. PG diploma courses के लिए अगर हम बात कर लें फीस स्ट्रक्चर की, तो ओवरऑल यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे पहले है PG diploma in journalism English के लिए यहाँ पर जो ट्यूशन फीस है वो है 87,000 रुपीज़, ठीक है। इसके अलावा लाइब्रेरी फ़ी भी यहाँ पर जो है डिपॉजिट करनी होती है जो कि रिफंडेबल होती है। तो PG diploma in journalism English journalism के लिए यहाँ पर जो है 5000 लाइब्रेरी फ़ी है, स्टूडेंट वेलफेयर फ़ी है यहाँ पर 3500। इसके अलावा यहाँ पर जो टोटल जो यहाँ पर ओवरऑल फीस स्ट्रक्चर है PG diploma in journalism English journalism के लिए ओवरऑल जो फीस स्ट्रक्चर रहता है वो रहता है 95,500। तो ये ओवरऑल फीस स्ट्रक्चर है। इसके अलावा दूसरे कोर्सेज भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, PG diploma in Hindi journalism हो गया या रेडियो एंड टेलीविजन जर्नलिज्म हो गया, इसके अलावा एडवर्टाइजिंग एंड पीआर हो गया, डिजिटल मीडिया हो गया, या फिर और दूसरी स्पेसिफिक लैंग्वेजेस में भी यहाँ पर जो है जर्नलिज्म अवेलेबल है, मराठी जर्नलिज्म, उड़िया जर्नलिज्म और उर्दू जर्नलिज्म। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ओवरऑल जो है फीस स्ट्रक्चर आपको बताया हुआ है, library fees, student welfare fee और यहाँ पर ओवरऑल टोटल जो फीस स्ट्रक्चर रहता है वो बताया गया है। मैं आपको बता दूं अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो आपको Telegram channel CUET by student khabri को ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। टेलीग्राम चैनल से आप ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं हॉस्टल्स की। जी हाँ, हॉस्टल का क्या है यहाँ पर गर्ल्स और बॉयज़ दोनों के लिए यहाँ पर हॉस्टल फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। फीस जो रहती है ओवरऑल 5000 पर मंथ हॉस्टल की फीस रहती है। आगे हम बात करें प्लेसमेंट्स की, तो यार प्लेसमेंट्स की अगर हम बात करें तो हाईएस्ट पैकेज जो है यहाँ पर ओवरऑल 12 लाख पर एनम है और एवरेज पैकेज जो है 3 टू 4 एलपीए यहाँ पर ओवरऑल देखने को मिलता है। ये इनके जो है यहाँ पर ओवरऑल आप तमाम तरीके के रिक्रूटर्स यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले प्रसार भारती है, उसके बाद हिंदुस्तान टाइम्स है, जी मीडिया है, इन शॉर्ट्स, नेटवर्क 18 इंडिया टी, इंडिया टीवी, ANI, तो ये तमाम तरीके के न्यूज़ चैनल्स और न्यूज़ मीडिया इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर जो हैं ओवरऑल रिक्रूटर्स हैं, ठीक है। तो आगे हम बात करें यहाँ पर फैसिलिटीज़ की। फैसिलिटीज़ की बात करते हैं इंस्टीट्यूशन में कौन-कौन सी फैसिलिटीज़ हैं। सबसे पहले फुल्ली कंप्यूटराइज्ड लाइब्रेरी है यहाँ पर, 2 क्वार्टरली रिसर्च जर्नल्स हैं, इसके बाद यहाँ पर इन हाउस प्रिंटिंग प्रेस भी मौजूद है, 2 हाईटेक कंप्यूटर लैब्स हैं, इसके अलावा 2 ऑडिटोरियम है with sitting capacity of 400 people, okay. उसके बाद यहाँ पर ओपन थिएटर भी है, पार्क्स हैं, लॉन्स हैं, टेबल टेनिस, बैडमिंटन और वॉलीबॉल कोर्ट भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर एक वेलनेस सेंटर है जहाँ पर आपको तमाम तरीके के एक्टिविटीज़ जो हैं यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। आगे हम यहाँ पर बात करें कैंपस लाइफ कैसी है, तो यार ओवरऑल कैंपस लाइफ की बात करें तो स्पेशल लेक्चर्स यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं, क्लासरूम लेसन्स हो गए या जॉब एक्सपेरिमेंट्स हो गए। इसके अलावा इंस्टीट्यूशनल विजिट्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती हैं। नेशनल और इंटरनेशनल सेमिनार्स भी यहाँ पर जो है ओवरऑल कैंपस लाइफ में देखने को मिलते हैं। सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंसेस भी यहाँ पर जो है ऑर्गेनाइज की जाती है। इसके अलावा कई तरह के लिटरेरी और कल्चरल प्रोग्राम्स भी यहाँ पर जो है ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। आगे हम यहाँ पर बात करें कनेक्टिविटी की, तो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन जो है वो है आर के पुरम मेट्रो स्टेशन। बस स्टॉप की बात करें तो फाइव ए स्टेशन है यहाँ पर। इसके अलावा बात करें तो ये ओवरऑल कनेक्टिविटी की हमने बात की। इसके अलावा कुछ नोटेबल एल्यूमिनाइज की बात कर लेते हैं जो कि यहाँ से पढ़कर निकले हैं और अपने फील्ड के अपने अपने फील्ड्स के प्रोफेशनल हैं, दिग्गज बन गए हैं। ठीक है, तो ये तमाम नोटेबल एल्यूमिनाइज हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओवरऑल सबसे पहला नाम जो है वो है रवीश कुमार का। ऑब्वियसली उनको कौन नहीं जानता है। ठीक है, बहुत ही रिनाउंड जर्नलिस्ट हैं सुधीर चौधरी, ये भी जर्नलिस्ट हैं। उसके बाद यहाँ पर श्रीनिवासन जैन, प्रियंका चतुर्वेदी, नीलेश मिश्रा, ये सभी जो हैं यहाँ पर ओवरऑल नोटेबल एल्यूमिनाई माने जाते हैं। ठीक है, आगे हम यहाँ पर बात करें हैंग आउट प्लेसेस की। ठीक है, हैंग आउट प्लेसेस की बात करें तो Nukkad cafe and bar, S O S cafe है यहाँ पर, पास ही में हेल्टर स्केल्टर कैफ़े हैं। तो ये सभी हैंग आउट प्लेसेस हैं जहाँ पर आप थोड़ा सा रिलैक्स कर सकते हैं। अब ओवरऑल रिव्यूज़ की बात कर लेते हैं, स्टूडेंट्स का क्या कहना है, पॉजिटिव रिव्यूज़, नेगेटिव रिव्यूज़, सबके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। सबसे पहले प्रोज की बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि एक्सीलेंट फैकल्टी है। जी हाँ, काफ़ी नॉलेजेबल है, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी यहाँ पर है। उसके बाद थोड़ा सा चैलेंजिंग करिकुलम एक्टिविटीज़ यहाँ पर जो है हो सकती हैं। ग्रेट प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं। ट्वेल्व लाख पर एनम यहाँ का जो है हाईएस्ट पैकेज रहा है। स्ट्रॉन्ग एलुमनाई नेटवर्क है, अफोर्डेबल फीस है। इसके साथ ही सेंट्रली जो है ये दिल्ली में लोकेटेड है। ठीक है, तो ये कुछ पॉजिटिव रिव्यूज़ हुए। अब पॉजिटिव की बात की है, थोड़ा सा नेगेटिव की भी बात कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर नेगेटिव पॉइंट्स में सबसे पहला है लॉन्ग आवर्स के सेशंस होते हैं, क्लासेस हैं। इसके बाद थोड़ा सा कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट यहाँ पर है। इसके साथ ही थोड़ा सा stressful, can be stressful at times यहाँ पर हो सकता है। तो ओवरऑल यहाँ पर iimc की हमने बात की, Delhi is a great institute with lot to offer. If you are looking for a challenging and a rewarding experience, iimc delhi is a great option for you guys. तो यार again if you are looking for it, you must go for it. ठीक है, तो यहाँ ओवरऑल हमने बात की iimc Indian Institute Of Mass Communication के बारे में। इस टॉपिक से रिलेटेड और कोई डाउट है, और कोई क्वेरी है, और कोई क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। Telegram channel CUET by Student khabri को ज्वाइन करना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसी तरह की CUET से रिलेटेड तमाम इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए don't forget to subscribe CUET by Student Khabri.
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.